हेलो दोस्तों, ये है न्यू Honda Dio 110 BS6 Honda Dio में तीन वेरिएंट आते हैं, आठ कलर ऑप्शन के साथ। ये honda dio का स्टैंडर्ड मॉडल है, स्पोर्ट्स रेड कलर के साथ। इसमें क्या क्या features मिलते हैं, इसका माइलेज कितना है, इसकी ऑन रोड कीमत कितनी है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूँ इसके फ्रंट प्रोफाइल से। तो इसका जो वाइजर है वो आपको और रेड ग्लॉसी फिनिश में मिल जाता है, जिसके ऊपर होंडा का स्टिकर मिल जाता है। और नीचे की साइड में आपको जो है एलईडी की डीआरएल मिल जाती है डे टाइम रनिंग के लिए, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। इसकी जो डिज़ाइन है वो भी काफ़ी यूनिक दी गई है। यहाँ पर आपको नंबर प्लेट का ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ से आप इसके एप्रेन को देख सकते हो। इसके साइड में आपको जो है इंडिकेटर मिल जाते हैं जो कि बल्ब वाले हैं, जो आपको शार्प टाइप के मिल जाते हैं। और यहाँ पर आपको हेलोजन हेडलैम्प मिल जाती है 35 वाट के बल्ब के साथ, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको एलईडी का कोई भी ऑप्शन नहीं मिलता है। और इसका जो फ्रंट मडगार्ड है वो आपको मैट फिनिश में मिल जाता है ग्रे कलर में। और यहाँ पर आपको कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाता है 130 mm की ड्रम ब्रेक के साथ में। उसके फ्रंट में आपको 90 बाई 90 सेक्शन के टायर साइज मिल जाते हैं और 12 इंच के ब्लैक कलर के स्टील रिम दिए गए हैं। और यहाँ पर आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिलते हैं। अब इसके मीटर कंसोल की बात करें तो यहाँ पर आपको एनालॉग टाइप का मीटर कंसोल मिलता है। यहाँ पर आपको फ्यूल के लिए सेपरेट मीटर मिल जाता है और यहाँ से आप स्पीड देख सकते हैं और इकोनॉमी जोन दिया है। यहाँ पर आपको main headlight indication light, engine malfunction indication light और टर्न सिग्नल इंडिकेशन लाइट देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर आपको PGM FI की बैजिंग मिल जाती है इसके मीटर कंसोल के अंदर। और यहाँ पर आपको जो है स्विचेस मिल जाते हैं, जिसमें आपको low beam, high beam switch, passing switch और इंडिकेटर और हॉर्न का स्विच मिल जाता है। और इसके ऊपर की साइड में आपको जो है और साइड मिरर मिल जाते हैं जो कि काफ़ी यूनिक डिजाइन के दिए गए हैं। और इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर आपको इंजन किल का स्विच मिल जाता है रेड कलर के साथ और नीचे की साइड में सेल्फ का स्विच दिया गया है। अगर इसको साइड प्रोफाइल की तरफ से देखें तो इसकी जो डिजाइन है वो काफ़ी ज़्यादा यूनिक दी गई है और इस स्कूटर की जो थीम है वो ब्लैक कलर की दी गई है। और इस स्कूटर में आपको तीन कलर का कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाता है, रेड का, ब्लैक का और डार्क ग्रे कलर का। और यहाँ पर आपको जो है मोटो स्पोर्ट्स का लोगो देखने को मिल जाता है व्हाइट कलर और ब्लैक कलर के कॉम्बिनेशन में। और इसमें आपको 160 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है और यहाँ से आप इसकी डिजाइन को देख सकते हो जो कि काफ़ी यूनिक और एग्रेसिव बनाई गई है। और इसके साइड में आपको जो है डियो का ग्राफिक्स मिल जाता है जो कि और व्हाइट कलर और ब्लैक कलर के कॉम्बिनेशन में दिया गया है बड़ा सा। और यहाँ पर आपको जो है इसके एग्जॉस्ट की जो डिजाइन है वो भी काफ़ी यूनिक दी गई है। और इसके ऊपर आपको फाइबर की प्लेट मिलती है, मेटल की प्लेट नहीं दी गई है जो कि ब्लैक मैट फिनिश में है। और यहाँ पर आपको पिलियन के लिए एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है। अब बात करें इसकी सीट की तो यहाँ पर आपको 650 mm की लेंथ की सीट मिल जाती है। इसकी जो कुशनिंग है वो भी काफ़ी सॉफ्ट दी गई है और काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी की सीट मिल जाती है। और यहाँ पर आपको स्प्लिट टाइप के जो है ग्रैब हैंडल मिल जाते हैं और 5.3 लीटर की एक्सटर्नल फ्यूल फिलिंग मिल जाती है। और इसके पीछे की साइड में आपको जो है टेल लैंप जो दी गई है वो बल्ब में दी गई है। और इसके जो इंडिकेटर है वो भी आपको शार्प टाइप के मिल जाते हैं बल्ब वाले। और नीचे की साइड में होंडा का स्टिकर और रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाता है। इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ भी आपको डियो का बड़ा सा ग्राफिक्स मिल जाता है और नीचे की साइड में H E T V S six का लोगो मिल जाता है और यहाँ पर एडजस्टेबल फुटरेस्ट और लेडीज पिलियन के लिए भी एडजस्टेबल फुटरेस्ट दिया गया है सेपरेट, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। और इसके पीछे वाले टायर के साइज़ की बात करें तो यहाँ पर आपको 90 बाई हंड्रेड सेक्शन का टायर साइज़ दिया गया और 10 इंच के स्टील व्हील रिम दिए गए हैं और यहाँ पर आपको 130 mm की ड्रम ब्रेक दी गई है और इसके पीछे की साइड में three step adjustable spring loaded hydraulic type के सस्पेंशन मिल जाते हैं। बात करें इसके इंजन और पावर की तो इसमें दिया है 109.51 सीसी का एयर कूल्ड फोर स्ट्रोक ऐसा इंजन। इसकी मैक्सिमम पावर है 7.76 पीएस की 8000 आरपीएम पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है 9 एनएम का 4750 आरपीएम पर। इसके एडिशनल features हैं ACG starter, ESP technology, front pocket, position lamp, side stand engine cut off switch जो कि ऑप्शनल है। और इसका कर्व वेट है 105 केजी, इसकी ग्राउंड क्लियरेंस है 160 mm, इसका कर्व वेट है 105 केजी। और यहाँ से आप इसके लेग स्पेस एरिया को देख सकते हो जो कि काफ़ी बड़ा दिया गया है और यहाँ पर आपको जो है थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है सामान रखने के लिए। और यहाँ पर आपको एक कैरी हुक मिल जाता है और यहाँ से आप इसके की पॉइंट को देख सकते हो। यहीं से आप इसके जो है एक्सटर्नल फ्यूल फिलिंग और इसकी सीट के बूट स्पेस को ओपन कर सकते हैं। और यहाँ से अगर आप इसको सिलेक्ट करोगे और इसके बटन को प्रेस कर दोगे तो इसकी जो सीट है वो ओपन हो जाती है। तो अब दोस्तों मैं आपको जो है इसके बूट स्पेस को दिखा देता हूँ। तो ये है इसका बूट स्पेस जो कि काफ़ी ठीक ठाक दिया गया है। इसके अंदर आपको जो है एलईडी लाइट और मोबाइल चार्जिंग की कोई भी सुविधा नहीं मिलेगी, जैसा कि होंडा में नहीं मिलती है। और यहाँ से आप इसके जो है सीट को देख सकते हो जो कि काफ़ी बड़ी और चौड़ी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है दोस्तों। और इसकी जो सीट है वो भी काफ़ी जो है प्रीमियम क्वालिटी की दी गई है।
तो
बात करें इसके माइलेज की तो कंपनी इसका माइलेज क्लेम करती है 55 kmpl का सिटी में और हाईवे में क्लेम करती है 59 का। जैसा कि ये 110 सीसी का स्कूटर है तो इसमें आपको 50 से 55 kmpl का आसानी से माइलेज मिल जाएगा अगर आप इसको इकोनॉमी जोन में चलाते हैं तो। अब बात करें इसके प्राइस की तो Honda Dio स्टैंडर्ड वेरिएंट की ऑन रोड कीमत है बयासी हज़ार छः सौ अट्ठासी रुपये। ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है DUGAR HONDA Bangur Kolkata showroom की। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप कोलकाता या आसपास से हैं तो नीचे दिए हुए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। अदर स्टेट वाले बिल्कुल भी टेंशन ना लें, आप अपनी सिटी का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का on road price रिप्लाई करके बता दूंगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।